लाई हूँ कक्षा पाँच, छत्तीसगढ़ बोर्ड की हिंदी से एक पाठ जिसका नाम है, मैं सड़क हूँ। ये आत्मकथा है सड़क की तो शुरू करते हैं आज के पाठ को। जी हाँ मैं सड़क हूँ। मिट्टी, पत्थर और डामर से बनी एक बड़े अजगर की तरह मैदानों, जंगलों, पहाड़ों के बीच से गुजरती हूँ। पेड़ों की छाया के नीचे से होकर मैदानों को पार करती हुई गाँव को शहरों से जोड़ती हूँ। मेरी उम्र कितनी है यह मुझे भी याद नहीं। जब आदमी ने एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की बात सोची होगी, शायद तभी मेरा जन्म हुआ होगा। मैं कभी कच्ची थी तो कभी पक्की हुई, पक्की। मैं कभी घुमावदार बनी तो कभी एकदम सीधी सपाट। स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, महल, झोपड़ी, बाग, बगीचे, हाट और भी न न जाने कहाँ कहाँ मैं, मेरी पहुँच है। कहने का मतलब यह है कि मैं मैं ही सबको मंजिल तक पहुँचाती हूँ। वैसे मेरा रूप सुंदर नहीं है, एकदम काली कलूटी और लंबी। कभी कभी तो मुझमें छोटे बड़े गड्ढे भी बन जाते हैं, तब मेरा रूप और भी बिगड़ जाता है। यह मुझे बनाने वालों की लापरवाही का ही नतीजा है। मुझे अपनी इस बदसूरती पर उतना दुख नहीं होता जितने अपने ऊपर चलने वालों की गलत आदतों पर होता है। कभी कभी तो ऐसी दुर्घटना हो जाती है कि लोगों की मौत तक हो जाती है। तब मुझे दुख होता है क्योंकि मैं उनकी कोई मदद नहीं कर सकती। कभी कभी मेरे इन दुखदायी गड्ढों को भर दिया जाता है किसी फटे हुए कपड़ों में लगी थेगड़ी या पैबंद की तरह। यह मुझे तो अच्छा नहीं लगता, पर इससे चलने वालों को सुविधा हो जाती है। इसी से मुझे संतोष होता है। ओ, ये ढेर सारा कूड़ा करकट किसने मेरे ऊपर फेंका? कितना बिगाड़ दिया मेरा रूप। अरे अरे, मेरे ऊपर तो उस आदमी ने थूक ही दिया। देखो तो केला खाकर छिलका भी मेरे ऊपर फेंक दिया। तमीज़ नहीं है लोगों में। मन चाहे जहाँ थूक देते हैं, हर कहीं छिलके फेंक देते हैं। इसका क्या परिणाम होगा सोचते नहीं। अरे, केले के छिलके पर पैर पड़ जाने से वह बच्चा तो गिर ही गया, उसे बहुत चोट आई होगी। पता नहीं लोगों ने आ, को कब अकल आएगी कि कूड़ा सड़क पर न फेंकें, कूड़ेदान में फेंकें। इससे सफाई भी रहेगी और दुर्घटना भी नहीं होगी। त्योहारों, मेलों और शादियों ने भी मेरी शोभा बढ़ाई है। मेरे आसपास सफाई हो जाती है, दोनों किनारों पर रोशनी की जाती है। मेलों व उत्सवों के समय अनेक प्रकार की वस्तुएँ उससे उससे दुकानें सजाई जाती हैं, काफ़ी चहल पहल होती है, सभी लोग खुश नज़र आते हैं। मुझे खुशी होती है अपनी नज़दीकी हर रौनक देखकर। वह बच्चे लाइन बनाकर कहाँ जा रहे हैं? अरे हाँ, छब्बीस जनवरी आने वाली है ना, उन्हें परेड में भाग लेना होगा, उसी की तैयारी के लिए उसी की तैयारी के लिए जा रहे होंगे। जब ये छोटे बच्चे साफ़ सुथरी पोशाक में कदम से कदम मिलाकर चलते हैं तब मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये बच्चे देश के नागरिक बनेंगे, मुझे इन्हीं से आशा है। मेरे बाजू में खड़े इन हरे भरे पेड़ों की छाया मुझे बहुत अच्छी लगती है। गर्मी के दिनों में पैदल चलने वालों को भी इन्हीं इनकी छाया में आराम मिलता है। आम जामुन तो अपने फलों से लोगों को आनंद देते हैं। बच्चे तो इनकी ओर दौड़े चले आते हैं, खेलते कूदते आपस में बांट कर फलों का स्वाद लेते इन बच्चों को देखकर मुझे कितनी खुशी होती है, क्या बताऊँ। गाँव के पास होकर गुजरते समय मैं उसकी सुंदरता का हिस्सा बन जाती हूँ। विभिन्न ऋतुओं में तरह तरह की फ़सलों से हरे भरे खेत बहुत ही सुंदर लगते हैं। गाय, भैंस और बैलों का झुंड जब मेरे ऊपर से गुजरता है तो मैं अपने दुख दर्द भूल जाती हूँ। मैंने सभी तरह के लोगों को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। कुछ थके हारे धीमे कदमों की आहट मैंने सुनी है तो कभी तेज़ी से चलते उत्साहित कदमों की धमक। चाहे जो भी कुछ मेरे ऊपर से होकर गुजरे, मैं सबके दुख सुख में उनके साथ शामिल हो लेती हूँ। दुख और सुख तो जीवन में आते जाते रहते हैं, पर तुम्हें उसकी परवाह ना करते हुए चलते रहना चाहिए। चरे वेती चरे वेती, जिसका मतलब है चलते रहो चलते रहो। यही हमारे शास्त्रों का संदेश है। अभी अभी मेरे ऊपर से एक वाहन गुजरा है। क्या तुमने भी उस वाहन में बजता हुआ यह गीत सुना? रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। मेरा भी तो यही संदेश है। तो ये कहानी थी सड़क की।